नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर सुप्रियो दत्ता, आप सभी का फिर से एक बार बहुत बहुत स्वागत है मेरा इस YouTube channel Homeo Care Tips पे। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं एक बहुत ही सीरियस कंडीशन पे, जो कि बोथ मेल एंड फीमेल में हो सकता है, बट मेल्स में ज्यादा होता है एज कंपेयर टू फीमेल्स, जिसे हम लोग urethral stricture कहते हैं। अगर आपको यूरिन पास आउट करने के दौरान अगर डिफिकल्टी हो रही है, पेन हो रही है, जलन हो रहा है, दर्द हो रहा है यूरेथ्रा में, तो हो सकता है आपको भी urethral stricture की वजह से ये हो रहा हो। जनरली ये पेशाब का नली सिकुड़ने के कारण से होता है, यानी पेशाब का नली जो है वो नैरो होने लगता है, पेशाब का नली में पतलापन आने लगता है, तब इस कंडीशन को हम लोग जो है urethral stricture कहते हैं दोस्तों। तो चलिए अब बात करते हैं कि अगर किसी को urethral stricture है तो फिर उसे क्या-क्या सिम्टम्स अपना ऊपर डेवलप होते हुए दिखेगा। तो सबसे पहला जो सिम्टम आपको देखने को मिलेगा वो ये है कि पेशाब जो है वो रुक रुक के होता है और बहुत ज्यादा डिफिकल्टी के साथ वो पास आउट होता है, बहुत ज्यादा दर्द महसूस होता है, स्पेशली अम्बिलिकल रीजन में एक भारीपन सा आपको महसूस होता है और ये भारीपन यूरिनरी ब्लैडर में पेशाब का जमा होने के कारण से फील होता है और ये पेशाब एकदम बूंद बूंद होता है, ड्रॉप बाय ड्रॉप होता है। अगला जो सिम्टम पेशेंट को देखने को मिलता है वो ये है कि पेशेंट को जो है बार बार यूरिन के लिए जाना पड़ता है, क्योंकि जाहिर सी बात है यूरिनरी ब्लैडर जो है वो एकदम से खाली नहीं हो पाता है और जिसके कारण पेशाब का जो है कांस्टेंट अर्जिंग बना रहता है पेशेंट को। और अब बात करते हैं कॉजेस की कि ये urethral stricture क्यों किसी में डेवलप होता है। दोस्तों, इसका जो मेन रीजन होता है वो है एसटीडी, यानी सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज, यानी इन लोगों को सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज हो चुका होता है, लाइक गनोरिया, सिफिलिस या क्लाइमेडिया जैसे डिजीज इन लोगों को हो चुका होता है और ये लोग पावरफुल एंटीबायोटिक्स खाकर डिजीज को सप्रेस कर चुके होते हैं बहुत साल पहले। लेकिन जैसे कि आप सब जानते हैं कि एलोपैथिक मेडिसिन सिर्फ सिम्टम को दबाने का काम करता है, सप्रेस करने का काम करता है, ये क्योर नहीं कर पाती है लाइक होम्योपैथी। और उस एंटीबायोटिक का असर जब खत्म होने लगता है कुछ साल बाद, तब फिर वो जो है urethral stricture, यूटीआई जैसे डिजीज को जो है डेवलप करवाती है एक ह्यूमन बीइंग की शरीर में। दोस्तों, इसका अगर अगला रीजन की अगर बात करें तो ये पेशाब की नली में इंजुरी के कारण से भी होता है। बहुत लोगों को बचपन में गहरा चोट लग जाता है या फिर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, तब फिर जो है urethral stricture डेवलप होती है दोस्तों उनमें। इसके अलावा अगर आप कोई सर्जरी ऑपरेशन करवा चुके हैं जैसे कि प्रोस्टेट का ऑपरेशन, तो उसके वजह से भी जो है urethral stricture देखने को मिलता है दोस्तों। अब दोस्तों, जिन लोगों में urethral stricture की समस्या डेवलप हो चुका होता है वो लोग किसी यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर से संपर्क करते हैं और यूरोलॉजिस्ट डॉक्टर जो है सबसे पहले उन लोगों को डायलिटेशन करवाते हैं, यानी एक पतला सा रॉड को वो लोग जो है यूरेथ्रा में घुसाकर उस स्ट्रिक्चर को खोलने का ट्राई करते हैं। इसमें पेशेंट को इनिशियल रिलीफ बिल्कुल मिलता है, लेकिन कुछ दिन बाद ये जो स्ट्रिक्चर है ये फिर से बन जाता है। फिर वो लोग इनका आईओयू करते हैं, यानी जिसको हम लोग बोलते हैं इंटरनल ऑप्टिकल यूरेथ्रोप्लास्टी, और ये भी जब फेल हो जाता है तब फिर पेशेंट को बीएमजी का सलाह दिया जाता है। और ये बीएमजी का फुल फॉर्म होता है ब्यूकल म्यूकोसल ग्राफ्ट प्रोसेस। इसका अंदर क्या होता है कि आपका मुंह का अंदर जो स्किन होती है उसे ग्राफ्टिंग की जाती है और यूरेथ्रा के अंदर उसको जो है लगाया जाता है। तो ये भी एक प्रोसेस है, बट इतना सब कुछ होने का बावजूद भी रिकरेंट स्ट्रक्चर बनते हुए देखा गया है, यानी सर्जरी के कुछ साल बाद ही फिर से पेशेंट को सेम प्रॉब्लम डेवलप हो जाता है। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में आप बिल्कुल भी ना घबराए। अगर आपको urethral stricture अगर डेवलप हो चुका है, अगर डायग्नोस भी अगर हो चुका है आपका एक्सरे या फिर यूरेथ्रोस्कोपी की रिपोर्ट में, तो आपको घबराना बिल्कुल नहीं है दोस्तों। आप अपना नजदीक में जो बेस्ट होम्योपैथी डॉक्टर है आप उनका चेंबर विजिट करें, वो आपका इंडिविजुअल केस को समझेंगे, आपका प्रॉब्लम को समझेंगे, फिर आपको जो है होम्योपैथिक TREATMENT वो देंगे। दोस्तों होम्योपैथिक TREATMENT से urethral stricture 99% केसेस ठीक हो जाती है। मैंने मैंने क्लिनिकल प्रैक्टिस में भी कई केसेस को ठीक होते हुए देखा है और मैंने बहुत सारे फ्रेंड्स, बहुत सारे कलीग जो कि एक होम्योपैथ है, उनको भी देखा है इस तरह की केसेस को सक्सेसफुली ठीक करते हुए। दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कुछ Homeopathic Medicine की जिसका urethral stricture के अंदर बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखा गया है। दोस्तों urethral stricture की जो सबसे अच्छी मेडिसिन है होम्योपैथी में वो है कैंथरिस। दोस्तों कैंथरिस urethral stricture की एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। इनफैक्ट यूरेथ्रा में किसी भी तरह का कोई जलन, दर्द, इन्फेक्शन या पेशाब क्लियरली ना होना, जिसके कारण बार बार पेशाब लगना या फिर यूटीआई जैसी कंडीशन डेवलप हो जाना, यूटीआई यानी यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन जैसी कंडीशन जो है डेवलप हो जाती है, तब फिर उस तरह की कंडीशन में हम लोग ये दोस्तों कैंथरिस को बिल्कुल अपना यूज में रख सकते हैं। तो urethral stricture की केस में भी कैंथरिस 30 का दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को जो है दोस्तों लेना चाहिए। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिला है urethral stricture की केस में। दोस्तों अगला जो मेडिसिन है उसका नाम है क्लीमेटिस इरेक्टा। दोस्तों क्लीमेटिस इरेक्टा को भी 30 पोटेंसी में लेना चाहिए, सुबह दो बूंद और शाम को दो बूंद लेना चाहिए। दोस्तों इसका अगर सिम्टम्स की बात करें तो इसका जो यूरिन का कलर होता है वो थोड़ा डार्क कलर का होता है, यूरिन का फ्लो एकदम वीक हो चुका होता है और पेशाब में काफी जलन होता है पेशेंट को। तो दोस्तों क्लीमेटिस इरेक्टा एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है urethral stricture के लिए, तो इसका 30 पोटेंसी में दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को दोस्तों लेना चाहिए। दोस्तों इसका अगला मेडिसिन है थियोसिनामिनम। दोस्तों थियोसिनामिनम 30 वहां बहुत अच्छा काम करती है जहां आपका यूरेथ्रा के अंदर कोई स्कार फॉर्मेशन हो जाती है और जनरली यूरेथ्रल स्ट्रक्चर के अंदर स्कार फॉर्मेशन बनती है दोस्तों। तो इस तरह का कंडीशन में अगर थियोसिनामिनम 30 दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को अगर लिया जाए तो बहुत ही बेहतरीन परिणाम इसका देखने को मिल सकता है दोस्तों। दोस्तों इसका अगला मेडिसिन है टेरेबिंथेना 30। दोस्तों ये भी एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है urethral stricture के लिए। इसे भी 30 पोटेंसी में दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को लेना चाहिए। इसमें आपको यूरिन पास आउट करने के लिए बार बार जाना होगा, जलन भी आपको महसूस होगी, पेशाब की जो स्ट्रीम यानी जो धार है वो आपका एकदम वीक दिखाई पड़ेगी आपको, और आपका यूरिन में थोड़ा सामान्य रूप से ऑफेंसिव स्मेल थोड़ा ज्यादा आएगी। आपको ऐसा फील होगा कि आपका यूरिन से ऑफेंसिव स्मेल जो है थोड़ा ज्यादा आ रहा है। तो इस तरह की कंडीशन में आप जो है दोस्तों टेरिबिंथेना 30 दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को आप ले लीजिए, आपके इस तरह का urethral stricture जो है ये एकदम जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों इसका जो अगला मेडिसिन है वो है चिमाफिला मदर टिंचर। दोस्तों ये भी एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है urethral stricture के लिए।
इसका जो सिम्टम है वो ये है कि पेशेंट को यूरिन पास आउट करने के दौरान थोड़ा सामने की तरफ झुकना पड़ता है, थोड़ा बेंड होना पड़ता है, थोड़ा इंक्लाइंड शेप में आना पड़ता है, तभी जाकर उनका यूरिन जो है वो पास आउट हो पाता है। अदरवाइज स्ट्रेट खड़ा रहने से उनका यूरिन जो है वो पास आउट नहीं हो पाता है। इसके अलावा पेशाब करने के बाद पीनस और एनल के बीच वाली जो एरिया होता है उसमें थोड़ा सा हेवीनेस और डिस्कम्फर्ट सा भी फील हो सकता है। तो इस तरह के कंडीशन में चीमाफिला मदर टिंचर का 10-10 बूंद करके दिन में तीन बार हाफ कप या फिर एक कप पानी में मिलाकर लेना चाहिए दोस्तों। दोस्तों इसका अगला दवा है कोनियम मैक। दोस्तों कोनियम मैकुलेटम भी एक बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है urethral stricture के लिए। इसका जो सिम्टम है वो ये है कि आपका पेशाब का जो स्ट्रीम है यानी जो धार है वो एक बार आएगा फिर चला जाएगा, एक बार आएगा फिर चला जाएगा, इस तरह का कंडीशन होता है दोस्तों कोनियम मैकुलेटम में। तो अगर आपकी इस तरह का कंडीशन है तो फिर दोस्तों आप जो है कोनियम मैकुलेटम थर्टी दो बूंद सुबह दो बूंद शाम को आप कंटिन्यू कुछ दिन ले लीजिए, आपके इस तरह का urethral stricture जो है एकदम जड़ से खत्म हो जाएगा। दोस्तों हमारा जो अगला और जो अंतिम दवा है urethral stricture के लिए वो है एकोनाइट सिक्स। दोस्तों एकोनाइट वहां बहुत बढ़िया रिजल्ट दिखाती है जहां आपका पेशाब बूंद बूंद यानी ड्रॉप बाय ड्रॉप गिरता है, और तो और उसको भी निकालने के लिए आपको पीनस को हाथ से दबाकर निकालना पड़ता है। आपका पीनस, आपका एब्डोमेन रीजन जो एकदम फूल जाता है, इस तरह का कंडीशन होता है दोस्तों। और यूरिन का कलर थोड़ा रेडिश होगा, थोड़ा लाल रंग आपको दिखाई पड़ेगा। तो फिर दोस्तों इस तरह का कंडीशन में आप जो है एकोनाइट सिक्स दो दो बूंद करके पेशेंट को हर एक एक घंटा पर खिलाते रहिए जब तक पेशेंट को आराम ना हो जाए। और एक बार पूरी यूरिन पास आउट हो जाए फिर आप जो है इसका टाइम पीरियड को बढ़ा दीजिएगा, तब फिर आप जो है इसको एक घंटा का जगह जो है पांच चार चार घंटा या फिर पांच पांच घंटा पर एक बार लीजिए। तो दोस्तों ये है कुछ Homeopathic Medicine urethral stricture के लिए। इसे अगर आप लेते हो तो फिर आपका urethral stricture ठीक तो हो जाएगा, बट आपको कभी भी फ्यूचर में स्ट्रिक्चर डेवलप ना हो सके इसके लिए आपको कोई एक अच्छी होम्योपैथी डॉक्टर से संपर्क करना होगा दोस्तों। वो आपको एक नोसोड देंगे जिसको लेने के बाद आपको फ्यूचर में कभी भी स्ट्रिक्चर डेवलप ना हो सके। तो दोस्तों मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूं और मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को मेरा ये वीडियो urethral stricture के ऊपर पसंद आएगी और मेरा वीडियो जो है आप लोगों के लिए लाभकारी साबित होगी। इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए मेरा YouTube channel Homeo Care Tips को लाइक करें, शेयर कर, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। और अगर इस टॉपिक से रिलेटेड आपको मुझसे कोई जानकारी चाहिए तो फिर आप मुझसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं मेरा व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी दोनों वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। So thank you very much and have a good day.